रतन टाटा का निधन हो गया है। वे छियासी साल के थे। लंबे समय से बीमारी से जूझने के बाद उन्होंने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अपनी अंतिम सांस ली। देश के सबसे लोकप्रिय और मशहूर उद्योगपति में से एक रतन टाटा टाटा समूह के प्रमुख थे। उनके निधन से देश भर में शोक की लहर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। रतन टाटा को एक दूरदर्शी उद्यमी नेता के रूप में जाना जाता था, जिन्होंने अपने विनम्र और दयालु स्वभाव से लोगों के दिलों में विशेष स्थान प्राप्त किया था। उनके निधन पर उद्योगपति आनंद महिंद्रा ने भी शोक जताया है और कहा है कि देश की अर्थव्यवस्था में रतन टाटा के जीवन और प्रयासों का योगदान बहुत बड़ा है। आइए कुछ बातें रतन टाटा जी से जुड़ी उनकी व्यक्तिगत लाइफ की ओर बताते हैं। रतन टाटा का व्यक्तिगत जीवन काफी दिलचस्प है। उनका जन्म 28 दिसंबर 1937 को सूरत, गुजरात में हुआ था। उनके पिता का नाम नवल टाटा था, जिनको नवजबाई टाटा ने गोद लिया था। नवजबाई अपने पति के निधन के बाद अकेली हो गई थीं, इसलिए उन्होंने रतन टाटा को गोद लिया था। रतन टाटा के माता पिता का का तलाक हो गया था जब वह और उनके छोटे भाई जिमी टाटा छोटे थे। इसके बाद दोनों भाइयों को अलग होना पड़ा था, लेकिन उनकी दादी नवजबाई ने दोनों पोतों का पालन पोषण काफी अच्छे से किया था। रतन टाटा ने शादी नहीं की, इसका कारण अभी तक स्पष्ट नहीं है। उनके परिवार में उनके पिता नवल टाटा, माता सूनी टाटा, दादा श्री जमशेदजी टाटा और भाई जिमी टाटा और नोएल टाटा शामिल थे। रतन टाटा की शिक्षा भी काफी उत्कृष्ट रही थी। उन्होंने मुंबई के कैथेड्रल और जॉन केनन स्कूल से शुरुआती पढ़ाई की। इसके बाद लंदन के इंपीरियल कॉलेज से स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया था। इसके अलावा उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय से एमबीए की डिग्री भी प्राप्त की थी।